नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों 20 एप्रल 2023 दिन गुरुवार वैशाक अमावसियर साल की सबसे बड़ी अमावसियर इस दिन बना दिव्य और दुरलब महाशुब सयोंग भगवान शनिदेव के आशिर्वाद से इन 6 राशी वालों को 20 एप्रल वैशाक अमावसियर के दिन करोडपती बनने से स्वयम विधाता भी नहीं रोग सकते जी हाँ दोस्तों आपको बता दे 20 एप्रल वैशाक अमावसियर के दिन बन रहे महाशुब सयोंग कालसर्प योग में 12 राशियों में से 6 राशी वाले करोडपती बनने वाले हैं स्वयम भगवान शनीदेव की कृपा से इन 6 राशी वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और अब इन 6 राशी वालों के जीवन में आने वाली है भगवान शनीदेव के आशिरवात से अपार खुशियां जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों ये खुशनसी भागेशाली राशियां कौन कौन सी है जो की 20 एपरिल वैशाक अमावस्य के दिन भगवान शनीदेव की कृपा से करोडपती बनने वाली हैं ये छे राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको उन्ही छे भ लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन छे राशी वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर रहने वाला है दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कर करते हैं भगवान शनीदेव के सचे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जै शनीदेव लिखें और जिससे भगवान शनीदेव का आशिरवाद आपको सीधे प्राप्त हो सकें दोस्तों हिंदू धरम में अमावस्य का विशेश मैत्व है साल में 12 अमावस्य आती है इस दिन किया गया तीर्थ स्तान और दान जीवन के हर कष्ट से मुक्ती दिलाता है वैशाक मा आरंब हो चुका है वैशाक के कृष्ण पक्ष का आखरी दिन अमावस्य तिथी होती है चूंकि ये तिथी पित्रों को समर्पित है ऐसे में इस दिन श्राद करम करने से प्रेवाहिक जीवन सुखत बनता है संतान सुख प्राप्त होता है आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है जीहा दोस्तों आपको बता दे वैशाक मावस्य 20 एपरिल 2023 गुरुवार को है इस साल मावस्य पर साल का पहला सूर्य ग्रेण भी लग रहा है वैशाक मावस्य पर गायत्री मंत्र का जाब पीपल की पूजा और श्राद करम करने की परंपरा है इस दिन गंगा, नर्मदा या पवत्र नदी में सनान के बाद घाट पर ही दान करने से हर कार्य में आरही बादा दूर होती है स्वभाग्य में व्रिधी होती है दोस्तों आपको बता दे वैशाक मावस्य पर साल का पहला सूर्य ग्रहन भी लग रहा है सूर्य ग्रहन 20 एप्रेल को वैशाक मावस्य तिथी को सुभे 7 बज़ कर 4 मिनिट पर लगेगा और दुपहर 12 बज़ कर 29 मिनिट पर ग्रहन समाप्त हो जाएगा साल का पहला सूर्य ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए यहां इसका सूतक भी मान्य नहीं होगा वैशाक के अमावस्य हिंदू कैलेंडर की पहली अमावस्य कहलाती है वैशाक अमावस्य पर सत्तु का दान भी दिया जाता है इस कारण से इसे सत्तवाई अमावस्य भी कहा जाता है इस अमावस्य पर पित्र दोश और कालसर्प दोश से मुक्ति के लिए पित्रों के नाम से भ्रामनों को भोजन कराएं और भोजन में से कुछ भाग, कवा, गाय या कुत्ते को खिला दे वास्तु और ग्रह दोश से छुटकारा पाना चाते हैं तो वैशाक के अमावस्य पर राहगीरों को पानी पिलाएं और पशू पक्षियों के लिए सायादार विक्षप पर रहने की व्यवस्था करें दोस्तो चलिए आप बात करते हैं उन खुश नसीब भागशाली राश्यों के बारे में जो कि भगवान चनीदेव की क्रिपा से वैशाक अमावस्य के दिन करोडपती बनने वाली है ये छे राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं दोस्तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदू धरम में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है आपको बता देए कि इन देवी देवताओं में से एक नाम शनीदेव का भी आता है भगवान शनीदेव सरोच न्याय दीष हैं और भगवान शनीदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर धंड भी देते हैं शनी देव सूर्य पुत्र और करम फल के दाता माने जाते हैं और आपको बता दें कि मोक्ष को प्रधान करने वाले एक मात्र भगवान शनी देव ही हैं शनी देव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर गवराहट होती है लेकिन सच बात तो ये है कि शनी देव प्रकृती में संदूलन बना कर रखते हैं और ये सभी प्राणी के साथ उचित न्याय करते हैं शनी देव की क्रिपा जिस इंसान पर हो जाती है उस पर कोई भी परेशानी नहीं आती जो लोग गलत काम करते हैं पाप करते हैं दूसरों को नुक्सान पहुँचाते हैं भगवान शनी देव उनही को धंड देते हैं आपको बता दे अब भगवान शनीदेव की क्रिपा से 12 राशों में से 6 राशी वालों पर होने वाली है भगवान शनीदेव बहुत उन पर प्रसन होने वाले हैं अब इन राशी वालों के जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी आपको बता दे भगवान शनीदेव अब इन राशी वालों पर अपनी अत्यदिक क्रिपा बरसाने वाले हैं जीहां दोस्तों इन 6 राशी वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुश्या ही खुश्या दोस्तों आपको बता दे भगवान शनीदेव की विशेश क्रि अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिसे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों जिन खुशनसीब भागिशाली राश्यों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राश्यों पर भगवान शनी देव की क्रिपा होने वाली है उन खुशनसीब और भागिशाली राश्यों में से जो पहली राशी आती है वो राशी मककर राशी जी हाँ दोस्तों मककर राशी वालों को बता दे कि आपके उपर भगवान शनिरेव की अपार कृपादिष्टी बनी रहे गी जिसे इन्हें धनलाब प्राप्त होने की संभावना है आपको बता दे इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृदि ह जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद्व में तरक्य मिलेगी जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या पढ़ाई करना चाते हैं उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है साथी साथ इस राशी के लोगों की आय में व्रिधी होगी जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में जादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कार्यों को सफलता पूर्वत पूरा करेंगे जी हाँ दोस्तों शनी देव की विशेश कृपा मकर राशी वालों आपके उपर बन रही है जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अपार खुश्या ही खुश्या जिससे मकर राशी वालों आपका जीवन मेश राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से आप लोगों के लिए समय बहुत थी अब अच्छा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव आपके उपर बेहद प्रसन है आपके मान सम्मान और प्रतिष्टा में व्रिधी होगी समाज में आपकी प्रशन सा की जाएगी और आपको बता दे कि भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दे जो भी आपके रुके हुए काम थे अब वो समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दे कि जो भी कार्य है आप शुरू करना चाहते थे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिर्वात से आपके आय के साधनों में व्रिदी होगी भगवान शनीदेव के आशिर्वात से आपको धनलाब प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे मेश राशी वालूं आपके घर परिवार में खुश्नमा माहोल रहेगा साथी साथ आपके कारोबार में वृदी होगी सामाजिक शेत्रों में सफलता प्राप्त होगी अचानक से धनलाव प्राप्ती की आपके लिए संभावना बन रही है साथी साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं आपकी ये योजना अविश्य ही सफल होगी भगवान शनी देव की विशेश कृपा मेश राशी वालों आपके उपर बन रही है समय अब आपके पूर्णत पक्ष में हैं समय का आप भरपूर लाग उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दे जी हाँ दोस्तों दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है तुला राशी भगवान शनीदेव के आशिरवात से आपको बहुत जल्द कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं जी हाँ दोस्तों आपके द्वारा की गई मेहनत का अब आपको फाइदा प्राप्त होगा आपको बता दे कि तुला राशी वालू भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूर्वक बनेंगे दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा साथी साथ इस राशी के लोगों को अनेक प्रकार के लाब, दनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है आपको अपने परिवार और जीवन साथी का पूरा सयोग प्राप्त होगा आपकी मदुरवाणी की वज़से आपके सभी कार्य अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे भगवान शनिदेव जी की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हुई है जिसकी वज़से आपकी धन संबंदित जो भी परिशानिया हैं वे सभी परिशानिया दूर होंगी और साथी साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सभलता पूर्वक पूरे होंगे आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की विशेश क्रिपा तुला राशी वालों आपके उपर बन रही है आप दिन दुगनी और रात चोगनी तरकी करेंगे और अपनी जीवन में आगे बढ़ेंगे तुला राशी वालों आप अपनी सफलताओं की अब मिसाल देंगे जिससे दुनिया आपका जल्वा देखेगी कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव के आशिर्वात से अब आपके लिए समय बहुती अच्छा साबित होने वाला है जीया दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है कन्या राशी कन्या राशी वालों को बता दे कि भगवान शनीदेव की विशेश कृपपा आपके उपर बनी हुई है कन्या राशी वालों आपको बता दे ना केवल आपको धनलाब होगा बलकि आपके व्यापार में खूब वृधी भी होगी इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पधोनती के साथ-साथ वेतन वृधी के पूरे योग है साथ-साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका यी सपना पूरा होने के योग बन रहे हैं भगवान शनिदेव की विशेश कृपा कन्या राशी वालों आपके उपर बन रही है। साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं, उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफ़ा होगा। धनलाब प्रापती के अनेक अवसर कन्या राशी वालों अब आपको मिलने वाले हैं। साथी साथ जो लोग संतान प्रापती की इच्छा रखते हैं, उन्हें संतान प्रापती होगी और साथी साथ उनके घर परिवार में खुश्टमा माहोल रहेगा। प्रेन सम्मंद मजबूत होंगे, साथी साथ आपे सभी कार्य सफलता पूर्वक पूरे हो जाएंगे, जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं, तो ये योजना भी इनकी अविश्य ही सफल होगी, भगवान शनीदेव के आपके उपर कृपाद रिष्टी बनी हुई है, आपकी समस्त बनो कामनाई पूरी होंगी और भगवान शनीदेव के आशिर्वाद से अब आपको अपनी जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धनलाभ और भड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, अब आपका जीवन बदल जाएगा, जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो राशी है सिंग राशी, सिंग राशी वालों को बता दे कि भगवान शनीदेव की क्रिपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बहतरीन होने वाला है, तो आपको बत में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं, जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाब होगा, जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके उपर बन रही है, इसके साथ ही आपको काफी धनलाब भी होगा, एक तरफ परिवार में खुश्यों का माहूल बना रहे वहीं दूसरी तरफ व्यापार में व्रिधी होगी, जी हाँ दोस्तों सिंग राशी वालों अब आपको चारों तरफ से लाब ही लाब मिलने वाला है, भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रही है, साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतन व्रिधी के पूरे योग है, सिंग राशी वालों आपको बता दे, भगवान शनीदेव की क्रिपा से अब आपके लिए धन प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक सिती इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा, जो लोग संतान प्राप्ती के इच्छा रखते हैं, उन्हें संतान प्राप्ती का सुख मिलेगा, जिससे घर परिवार में खुश्या ही खुश्या होंगी, जिहां दोस्तों आपको बता दे, भगवान श भगवान शनीदेव के आशिरवाद से अब समय आपके लिए पूर्णत पक्ष में हैं। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है धनुराशी। धनुराशी वालों को बता दे कि भगवान शनीदेव की कृपा से अब आपको बहुत जल्दी अच्छी ख़बर मिलने के योग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि आपके मेनत का अब आपको फल मिलने वाला है। आपको बता दे जो आपने मैनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा आपको बता दे आपके रुके हुए कारे भगवान शनीदेव के आशीरवात से अब समय पर पूरे होंगे आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा आपको बता दें कि आप लोगों के उपर भगवान शनीदेव की असीन क्रिपा बनी हुई है और भगवान शनीदेव की क्रिपा से ही आपकी धन समंदित सभी परेशानिया जो है वो दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ति के अनेको अवसर प्राप्त होंगे धन में खुब वृद्धी होगी और अनेको प्रकार के लाब, धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है आपको बता दे कि भगवान शनीदेव की कृपा आपके ऊपर विशेश रूप से बन रही है साथ ही साथ आपको बता दे जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोनति के साथ साथ वेतन रिधी के भी योग है आपको बता दे कि भगवान शनी देव की कृपा से धनु राशी वालों आपके जीवन की समर्स्त परिशानियों का अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा इस लिस्त में जो अगली राशी आती है वो राशी है कुम्ब राशी जी हाँ दोस्तों कुम्ब राशी वालों को बता दे कि भगवान शनी देव की कृपा से ही आपके जीवन में अब खुशियों का भंडारा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव आपके उप अपनी जो भी आपने मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है साथी सा जो भी आपके रुकेवे कार्य थे सफलता पूर्वक पूर्ण होंगे और साथी सा जो लोग व्यापार करते ही उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्यापार दिन दुग और राद चोगना तरकी करेगा उनको हर तरफ से लाभी लाभ मिलेगा कुम राशिवालों अब आपके जीवन में चारों तरफ से खुश्याई खुश्या आने वाली है भगवान शनिदेव आपके ऊपर बेहद प्रसन है साथी सा जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतन विदी के योग है साथी साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मन चाही नौकरी भी मिलेगी आपको बता दे यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपको जल्द ही वापस मिलेगा साथी साथ आपके व्यापार में जो भी रुक रुकावटें आ रही थी वो रुकावटे खतम होंगी और आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां होंगी फुर्फ राशी वालो अब आपके जीवन में एक नई खुश्ची का ऐसास करेंगे बहगवान शनीदेव की विशेष कृपा आपके ऊपर फुम्भ वो राशी है मिथुन राशी दोस्तों मिथुन राशी वालों को बता दे कि भगवान शनी देव की विशेश क्रिपा आपके उपर बन रही है आपको आने वाले समय में अब आए और नौकरी में पधोनती मिलेगी प्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक सिती होगी सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शांतिव आनंद का वातवरन रहेगा आपको कोई बड़ी खुशकवरी मिल सकती है भगवान शनी देव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे व्यावसाय में अचानक लाब होगा और आकस्मिक धन होने वाली हैं जिससे आपके जीवन में होंगी खुशिया ही खुशिया साथी साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदनी को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना इनकी अविश्य ही सफल होने वाली है संतान प्राप्तिकावी सुख मिथुन राशी वालों अब आपको मिलने वाला है जिसे घर परिवार में होंगी खुशिया ही खुशिया ये कहना गलट नहीं होगा मिथुन राशी वालों भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है समय का भरपूर लाब उठाए और समय को हाथ से ना जाने दे जी हाँ दोस्तों ये खुश नसीब और भागिशाली राशिया जिनको भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है इन राशिवालों के जीवन में होंगी अब खुशिया ही खुशिया भगवान शनी देव के आशिरवाद से इन राशिवालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सची दिर्थ से कमेंट वोक्स में जै शनी देव अविश्य लिखे वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें जै शनी देव